तो दोस्तों, अगर आप अपने Blogger या वर्डप्रेस के अंदर फ्री में कीवर्ड रिसर्च टूल चाहते हैं, जिसके अंदर कोई भी कीवर्ड को टाइप करके कंट्री को सिलेक्ट करके उसके वैल्यू और सीपीसी के बारे में पता चल जाए, तो दोस्तों हाँ, आज मैं आपको यही चीज़ बताने जा रहा हूँ, वो भी एकदम फ्री में एक स्क्रिप्ट भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों देखिए, इसमें आपको कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में मैं एक स्क्रिप्ट आपको दे रहा हूँ जिसको आप अपने Blogger के पोस्ट में अगर लगा देते हो तो दोस्तों वहाँ पे क्या होगा, कोई भी अगर आपके उस आर्टिकल में आएगा और आके वो कीवर्ड रिसर्च करने की कोशिश करेगा तो दोस्तों क्या होगा, आपका विजिटर्स और ट्रैफिक भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों कैसे करोगे, एक डेमो के लिए मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों ऑन स्क्रीन में आप देखिए, मैं एक जो Blogger का पोस्ट ओपन किया हूँ, इसमें आप देख रहे हो क्या लिखा है, कीवर्ड सर्च। और यहाँ पे कीवर्ड सर्च करने के लिए एक ऑप्शन दिया गया है बॉक्स, जहाँ पे आपको कीवर्ड टाइप कर देना होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप अपना कोई भी जो कंट्री होगा, कंट्री को आप सीपीसी चेक करना चाहते हो, वह उस कंट्री को यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे टेस्ट में क्लिक करना होगा। तो दोस्तों अभी मैं आपके सामने करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे टाइप करा एडुकेशन, तो एडुकेशन लिख के मैं यहाँ पे सर्च करूंगा और इंडिया को चूज करूंगा। तो अभी टेस्ट में क्लिक करता हूँ। तो अभी देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या क्या दिखा रहा है, यहाँ पे यहाँ पे सीपीसी वैल्यू दिखा रहा है और यहाँ पे वॉल्यूम दिखा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एडुकेशन का कीवर्ड, कौन सा कीवर्ड में कितना वैल्यू है और कौन सा कीवर्ड में कितना सीपीसी है, वो भी यहाँ पे एकदम दिखा रहा है। तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हो इस स्क्रिप्ट को लेना, तो दोस्तों इसके लिए क्या करना होगा, वीडियो के अंत तक बने रहिए और जो मेरे चैनल को देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको जो काम करना होगा, मैं एक स्क्रिप्ट दे दूंगा। ये जो स्क्रिप्ट आप देख सकते हो, स्क्रिप्ट डिस्क्रिप्शन लिंक पे एक लिंक दे दूंगा, उस लिंक से आपको ये स्क्रिप्ट पूरा मिल जाएगा। तो इस स्क्रिप्ट को प्लेन आपको यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, आपके Blogger पे डैशबोर्ड पर चले जाना है। चले जाने के बाद यहाँ पे न्यू पोस्ट आप देख रहे हो, न्यू पोस्ट में क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद जब भी न्यू पोस्ट यहाँ पे आ जाएगा तो यहाँ पे आप टाइप कर देते हो कीवर्ड रिसर्च टूल। तो यहाँ पे कीवर्ड रिसर्च टूल लिख दिया। लिख देने के बाद इसको अभी कॉम्पोज में है तो आपको इसमें एच टी एम एल व्यू में ओपन करना होगा। करने के बाद इसको हटा के यह जगह, इसकी जगह उसको पेस्ट कर दीजिए। देने के बाद आप यहाँ पे क्या दिख रहा है देखिए, अभी इसको फिर से कॉम्पोज में व्यू कर दीजिए। कर देने के बाद अभी यहाँ पे जो लिखा हो आप कीवर्ड रिसर्च टूल, इसको कॉपी करके लेवल में भी डाल दो। डाल देने के बाद यहाँ पे परमालिंक चेक करो कि परमालिंक में क्या है, कीवर्ड रिसर्च टूल। तो keyword research tool for Blogger.
तो मैं इस यही लिखता हूँ। लिखने के बाद दोबारा यहाँ पे चेक करता हूँ कि परमालिंक क्या है। तो परमालिंक अभी ठीक है। तो अभी मुझे जो काम करना है अभी इसको सिंपल पब्लिश कर देना है। तो अभी पब्लिश कर देने के बाद अभी इसको ओपन करके देखता हूँ। मैं मेरे वेबसाइट में जाता हूँ पहले। तो ये रहा मेरा वेबसाइट और वेबसाइट में पहले वाला जो है कीवर्ड रिसर्च टूल यहाँ पे आप देख सकते हो फॉर Blogger. तो इसको आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे जो मैंने पहले दिखा था डेमो के लिए वो यहाँ पे दिख रहा है। तो दोस्तों ऐसे करके आप कीवर्ड रिसर्च टूल स्क्रिप्ट को यूज़ करके अपनी वेबसाइट में जब भी डालोगे तो दोस्तों क्या होगा, इससे फ़ायदा आपका ही होगा। कोई कीवर्ड रिसर्च टूल अगर सर्च करेगा गूगल पर तो आपका ही ये इस वेबसाइट का यूआरएल को यहाँ पे ला देगा, यानी keyword research tool for Blogger. तो जो कोई भी क्लिक करेगा तो यहाँ पे अगर आपके यहाँ पे एडसेंस मिलने की चांस भी बढ़ जाएगा और दोस्तों क्या होगा, विजिटर्स तो ऐसे ही आएगा आपके वेबसाइट में। तो दोस्तों ऐसा स्क्रिप्ट आप चाहते हो तो दोस्तों ऐसा वीडियो आप चाहते हो तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल कर दीजिए, ताकि जो वीडियो मैंने बनाता हूँ यहाँ पे ब्लॉगिंग के रिलेटेड तो वो आपके पास तुरंत पहुँच जाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट डे एक नया वीडियो लेके साथ।